हेल्दी और एक्टिव दिमाग के लिए अखरोट खाना चाहिए। दिमाग को हेल्दी रखने के लिए ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर चीज़ों का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है, जो सबसे ज़्यादा अखरोट और फिश में पाया जाता है। इसे नियमित तौर पर खाने से दिमाग एक्टिव रहता है, चीज़ों पर फोकस करना आसान होता है और याददाश्त भी तेज होती है। आँखों की रोशनी के लिए हमें गाजर खानी चाहिए। गाजर में अच्छे खासी मात्रा में बीटा कैरोटीन और विटामिन ए पाया जाता है, तो इसके सेवन से आंखों की मसल्स हेल्दी रहती है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, जो आंखों की रोशनी को बरकरार रखने के साथ ही मोतियाबिंद और ग्लूकोमा के खतरे की संभावना को भी कम करते हैं। त्वचा के लिए बहुत ज़रूरी है बादाम। रोज़ सुबह भीगे हुए बादाम खाने की आदत डाल दें, क्योंकि ये आपकी त्वचा के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। शरीर में विटामिन, प्रोटीन और मिनरल्स की कमी को दूर करता है। रोज़ाना इसके सेवन से त्वचा हेल्दी रहती है और इसका ग्लो भी बढ़ता है। बादाम को दूध के साथ ले सकते हैं या फिर बादाम का दूध भी बनाया जा सकता है। रात भर इसे भिगो कर रख दे, सुबह उठने पर बादाम के छिलके उतार ले, ब्लेंडर में पानी और बादाम को एक साथ पीस ले, तैयार है इसका दूध। हेल्दी हार्ट के लिए टमाटर ज़रूर खाएं। टमाटर दिल से जुड़ी समस्याओं को दूर रखने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। रोज़ाना टमाटर का जूस पीने से शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम होता है। हार्ट को हेल्दी रखने में पोटेशियम का रोल भी बहुत खास है, जो टमाटर में पाया जाता है। तो सलाद, सूप या जूस जैसे चाहे वैसे टमाटर को ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें। पेट के लिए अदरक बहुत ज़रूरी है। अदरक वैसे तो कई तरीक़ों से लाभकारी है, लेकिन पेट से जुड़ी समस्याएं काफ़ी हद तक इसके सेवन से दूर रहती है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसे खाने से हाजमा एकदम दुरुस्त रहता है। चाय और सब्जी के अलावा पराठे में भी इसे कद्दूकस कर मिक्स करके खाया जा सकता है। तो ये टिप्स अपनाकर आप अपने आप को हेल्दी बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.